लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए Tv1India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए। दिव्यांगता जीवन के लिए बड़ी चुनौती है, लेकिन कुछ लोग ऐसे दिव्यांग हैं जो खेलों के जरिए इस, इसको बड़ी चुनौती दे रहे हैं। ऐसे दिव्यांग एथलीटों को प्रोत्साहन मिले और पैरालंपिक स्पोर्ट्स को बढ़ावा मिले, इसके लिए यूपी आगरा के एक शख्स हैं जो पूरे देश भर में दौड़कर पूरे देश भर में साइकिल यात्रा के जरिए जागरूकता फैला रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ स्वयं आगरा के pramod कटारा जी हैं। हम उन्हीं से जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इस मिशन का मकसद उन्हें उनका क्या है। प्रमोद जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
सबसे पहले आपसे सवाल यही जानना चाहेंगे कि आपने साइकिल यात्रा शुरू की है और वो भी पैरालंपिक स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए और दिव्यांग एथलीट्स को प्रोत्साहन देने के लिए, आपका मिशन दरअसल क्या है?
एक्चुअल मैं खुद दिव्यांग ही मानता हूँ अपने आप को, क्योंकि मैं मेंटली बहुत ज़्यादा पढ़ने में अच्छा नहीं था और आज मेरा शरीर भी साथ नहीं देता है, क्योंकि पंद्रह साल पहले ही मुझे अर्थराइटिस हो चुका था। और सबको पता है कि अर्थराइटिस का कोई ट्रीटमेंट नहीं है। कुछ महीने ट्रीटमेंट लिया लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ और हमने समझा कि गोलियाँ हमारे हार्ट को, लिवर को, किडनी को डैमेज करेगा, इससे बेहतर है कि हम इसको दवाइयों से दूर रहें। फिर हमने सीधा जिम का रुख किया और जिम में जाकर हमने लगातार चार चार घंटे तक प्रैक्टिस किया और उससे हमारा मनोबल बढ़ा और हमें उससे प्रोत्साहन मिला, हमारी सोच ऊंची होती गई और हम स्पोर्ट्स के के बारे में आगे बढ़ते गए।
जो आपने ये साइकिल यात्रा शुरू की है, इसका क्या मकसद था? ये इसकी प्रेरणा कहाँ से आपको मिली कि ठीक है, आप, आप अपने आप को दिव्यांगता का शिकार मान रहे थे, आप उसने उभरने के लिए आपने प्रयास तो किया, लेकिन अब देश भर में साइकिल से यात्रा करना, ये मिशन क्या है?
गोल्स तो होते हैं मन में, नए नए गोल्स बराबर बनते रहते हैं, जब तक गोल ख़त्म नहीं होता तब तक एक नया गोल शुरू हो जाता है मेरा। अभी कुछ दिन पहले मेरे मन में विचार था कि मैं साइकिल से जो है वर्ल्ड टूर करूँगा। विचार था वो फिफ्टी, अभी फिफ्टी सेवन का हूँ और सिक्सटी के बाद हम विचार कर रहे थे कि हम साइकिलिंग करेंगे और पूरा विश्व का भ्रमण करेंगे।
अच्छा।
लेकिन हुआ क्या, इसी दौरान ही मेरे कमर में बहुत सीवियर पेन हुआ और मतलब मैं इतना था कि मैं हिलने में भी बहुत बहुत ज़्यादा दर्द था। तो और उसके बाद हमने डॉक्टर से कंसल्ट किया तो उन्होंने बोला कि भाई आपकी उम्र ज़्यादा हो गई है, सारी हड्डियाँ जो है आपकी वीक होती जा रही हैं, घिसती जा रही हैं, फिर आप क्यों इतना दबाव डालना चाहते हैं, आपको बहुत परेशानी होने वाली है भविष्य में जो है। तो फिर हमने उनकी बात नहीं मानी, कुछ एक्सरसाइज करते रहे, कुछ दवा भी ले ली, काम ख़त्म किया। लेकिन जो हमारा टूर था वो हम ये सोचना चाह रहे थे कि हम फिट हैं कि नहीं, शुरुआत कैसे करेंगे। तो फिर हमने उनसे कंसल्ट किया कि एक बार मुझे फ़ाइन एक डायग्नोज बना दें तो मैं उसके बाद कुछ कर पाऊँ जो है। तो उन्होंने बोला कि आप एक्सरे करा लीजिए, घुटने का कराइए और स्पाइन का करा लीजिए तो मालूम पड़ जाएगा। तो दोनों रिपोर्ट्स में यही आया कि आपके घुटने ख़राब हो चुके हैं और स्पाइन भी आपकी ठीक काम नहीं कर रही है।
अच्छा।
और उनने हुआ क्या कि उन्हें ये लिख कर दे दिया कि आप साइकिल चलाना बंद करिए और आप दौड़ना बंद करिए।
अच्छा।
तो बस वही बात मेरे मन में खटक गई। मैंने कि ये तो पॉसिबल ही नहीं है बिल्कुल भी। और मैंने उनसे बिना कुछ किए ये प्लान बनाया कि मुझे इंडिया टूर करना है और साइकिल से करना है और मैं फिर उसकी शुरुआत कर दी हमने।
साइकिल से। अभी आपका जो मिशन है वो कितने किलोमीटर का है? चूंकि भारत भारत तो बहुत बड़ा है, लेकिन आपकी शुरुआत जैसे आप आगरा से हैं तो क्या इसकी शुरुआत आपने आगरा से की है और कहाँ तक आपकी यात्रा चलने वाली है?
जी, तो हमने अभी सबसे पहले आगरा से दिल्ली किया है, दिल्ली से मुंबई हमारा प्रथम चरण पूरा हो चुका है। इसके बाद फिर हम जो है मुंबई से चेन्नई के लिए और फिर तीसरा चेन्नई से कैलकाटा के लिए और फिर कैलकाटा से फिर आगरा के लिए। तो हमारा इस यात्रा का समापन आगरा में होगा। और दिव्यांगों के लिए हम प्रेरणा देने वाले हैं कि मैं ही इतना कम कर सकता हूँ तो आप भी लोग बहुत कुछ कर सकते हैं।
अब जैसा कि आप बता रहे हैं कि आप आगरा से निकलकर अभी मुंबई, आपका पहला चरण पूरा हो गया, फिर चेन्नई, फिर कोलकाता होके आप आएंगे पुनः आगरा। ये इतने तकरीबन छः से आठ हज़ार की ये यात्रा है तकरीबन, ये इतनी लंबी दूरी की है। ऐसे में जब डॉक्टर ने आपको कहा कि भाई आप साइकिल चला ही चलाना ही नहीं, आपको एक तरह से बैन कर दिया कि आपकी सेहत के लिए ठीक नहीं है, फिर भी आप इतनी लंबी छः से आठ हज़ार की आप साइकिल यात्रा कर रहे हैं, कितनी चुनौती है आपके लिए?
हाँ, उसके लिए <clears throat> हमने दवा लेके आए हैं साथ में और इंजेक्शन और इंजेक्शन भी है, दवा भी है और मतलब पूरा इंतज़ाम है, करके आए हैं। कभी भी कुछ भी अटैक, एक्चुअली ये अटैक टाइप से होता है तो कभी भी सीवियर पेन हो सकता है आपके। तो बीच रास्ते में कहीं कुछ मिलता नहीं है, साठ सत्तर किलोमीटर तक कुछ भी कोई कुछ फैसिलिटीज़ नहीं है। तो कम से कम इतना तो होगा इंजेक्शन लगा के हम जो है नॉर्मल हो जाएंगे, यानी कि रोड पर ही हम तड़पे पड़े रहेंगे। तो पूरा इंतज़ाम करके आए हैं, पूरा साइकिल का इंतज़ाम है, अपना इंतज़ाम है और पूरा विश्वास है कि हम इस यात्रा को पूरा करेंगे।
पूरा करेंगे। अच्छा, आ, आप आप साइकिल से निकलने का मतलब है कि आप एक एक कदम इस धरती को, देश की धरती को आप देख रहे हैं अपनी आंखों से, एक एक कदम आप नाप रहे हैं। किस तरह से आपके नज़र में ये पूरा भारत दिख रहा है? साइकिल यात्रा करते हुए किस तरह से दिख रहा है? उस जुनून के साथ साथ भारत का दर्शन आप कर रहे हैं।
भारत एक ऐसा विचित्र देश है कि यहाँ की हर पचास किलोमीटर पे उसकी संस्कृति बदल जाती है।
अच्छा।
एक नया शहर आ जाता है, एक नया राज्य आ जाता है, बहुत सारे नए लोग आते हैं, उनकी भाषाएँ बदल जाती हैं, वहाँ का खान पीन बदल जाता है, वहाँ की हवा बदल जाती है। अब देखिए इस समय आगरा में हमारे शहर में ना एक दो तीन चार डिग्री टेम्परेचर चल रहा है और यहाँ पर हम जो है गर्मी में पसीने से नहाए हुए हैं। तो एक अपने आप में एक बहुत बड़ा सुखद एक्सपीरियंस है और हर शहर की एक अलग विशेषता है और उसका मज़ा एकदम अलग है।
आपका जो मकसद है ये है कि जिस तरह से आप दिव्यांग दिव्यांगता को चुनौती देते हुए आपने ये यात्रा शुरू की है, आपको लगता है कि जो दिव्यांग एथलीट्स हैं उनके सामने भी इसी तरह की बहुत सारी चुनौतियाँ होती होंगी और उन्हें इस साइकिल यात्रा के जरिए प्रोत्साहन दिया जा सकता है?
एक्चुअली क्या है कि दिव्यांग होने का एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि ये समाज उन्हें माफ़ नहीं करता। वो सबसे पहले यही बोलता है कि तुम जीवन में कुछ नहीं कर सकते, तुम्हारे तो हाथ पैर ही नहीं है। लेकिन मैंने ये देखा है इंटरनेशनल लेवल पे बाकायदा सारे कंट्री मिलके पैरा ओलंपिक है ना के लिए हाँ बिल्कुल हो रहे हैं।
यस, हाँ, पैरालंपिक गेम्स हो रहे हैं।
तो हम आगे क्यों नहीं है इसके लिए? बाकी सारे लोग कर रहे हैं, सारे कंट्रीज़ तो कर रहे हैं, तो हम क्यों नहीं कर सकते? हमारे अंदर हिंदुस्तान में ऐसा नहीं है, हमारे हिंदुस्तान में बहुत सारी शख्सियत ऐसी हैं जो कि उनसे भी बहुत आगे निकल सकते हैं। बस हमें उनकी प्लेटफॉर्म देने की ज़रूरत है, उनका हौसला बुलंद करने की ज़रूरत है। ये बहुत बड़ी चीज़ है। और मुझे पता है कि एक दिव्यांग आदमी जो मुझसे ज़्यादा सुपर चैलेंजर होता है, ये मुझे पता है और उसे भी पता होता है, लेकिन ये समाज उसको आगे नहीं बढ़ने देता, वो वहीं कूट कूट के वहीं पे दबा दबा के इसको छोड़ देता है।
तो अब ऐसे में अभी इस साल का अगर हालिया अगर जो पैरालंपिक गेम्स हुए हैं, टोक्यो जापान में हुआ था, उसमें भारत के बहुत सारे लोग उसमें एथलीट्स ने पार्टिसिपेट किया था और खुद प्रधानमंत्री ने उनको बहुत प्रोत्साहन भी दिया था। आपको लगता है कि जिस तरह की जागरूकता फैला रहे हैं इससे और भी ज़्यादा उनको प्रोत्साहन मिलेगा?
बिल्कुल, हमारे प्रधानमंत्री महोदय इस बात को बहुत अच्छी तरह समझ रहे हैं और उनने सबसे पहले तो नाम ही बदला उनका कि जो शब्द था उसका दिव्यांग शब्द कर दिया।
विकलांग से दिव्यांग।
हाँ, तो ये ये बहुत बड़ी उनकी बहुत बड़ी एक सोच है उनको, एक एक सम्मान है उन लोगों के लिए, ताकि वो आगे बढ़ सकें, उनको एक अच्छा अनुभव हो, है ना। तो उसके साथ साथ हम ये चाहते हैं कि जो एथलीट्स हैं वो सुपर एथलीट बन के उभरें, उनको पैरा ओलंपिक में जाने का मौका मिले, उनका हौसला अफजाई करें, उनके लिए जो धन की ज़रूरत है, उनके जो आर्टिफिशियल उनकी ज़रूरत है तो उनको हम उनको प्रोवाइड कराएँ, उनका हौसला बढ़ाएँ और उनकी जो उनका जो डिसिप्लिन है उनका, वो उनको बनाए रखें।
आपने एक बात कही कि एथलीट्स के लिए वैसे भी बहुत सारा जो खाने पीने का होता है डिसिप्लिन उसमें बहुत रहता है, क्या खाएं क्या ना खाएं, कैसे उनकी दिनचर्या रहे ताकि वो फिट रहें, क्योंकि उनको खेलना है और देश के लिए खेलना है। ऐसे में आप किस तरह से अपने आप को मेंटेन करते हैं खाने पीने के मामले में? मैं आपसे खासकर पूछ रहा हूँ, किस तरह का फूड ज़रूरी होता है फिट रहने के लिए?
देखिए, खाना है ना एकदम जो है क्या कहूँ, बहुत बकवास चीज़ है। लोग नाप तोल के खाना खा रहे हैं एक सामान्य जीवन जीने के लिए, इतना खाते हैं कि उसकी ज़रूरत है ही नहीं बिल्कुल भी। अब आप देखिए, मैंने पाँच साल से खाना छोड़ा हुआ है। खाने का मतलब मैंने सब कुछ छोड़ा हुआ है। मैं सारा नेचुरल फूड पर डिपेंड करता हूँ और सिर्फ खाने में अभी मैं जो है दाल लेता हूँ, साबुत दाल लेता हूँ, उबली हुई दाल और काला नमक काला मिर्च डाल के, ठीक है। दूसरा आलू उबाल के नमक मिर्च डाल के खा सकता हूँ। और एक कॉफ़ी पीता हूँ मैं जो है, जो कि मुझे हर परेशानी से बचाती है, क्योंकि हमें लॉन्ग टर्म में साइकिलिंग करना है, रनिंग करना है, तो एक स्टेमिना कम होता है, तो उसको मेंटेन करने के लिए हम कॉफ़ी का इस्तेमाल करते हैं।
अच्छा,
बाकी हम कोई भी पैक्ड फूड
मतलब आप आप, आप चावल, रोटी, सब्जी ये सब कुछ नहीं खाते आप?
कुछ नहीं, कुछ नहीं। ये पाँच साल से छोड़ा हुआ है। और इसके अलावा हम लोग मतलब पैक्ड फूड का इस्तेमाल नहीं करते बिल्कुल भी।
अच्छा,
जो भोजन हमें पेड़ों से डायरेक्ट मिल रहा है या जो सीजनल फ्रूट्स हैं उनको हम प्रेफर करते हैं। जैसे जो फल कल टूटा आज हमारे पास आ गया, वो हम प्रेफर करते हैं। और बाकी कोई भी फ्रूट्स है, सब्जी है, हम बिल्कुल पसंद नहीं करते। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जो सब्जियों में केमिकल्स बहुत यूज़ हो रहे हैं, वो उनसे बहुत सारे कैंसर पैदा हो रहे हैं। लोगों को पता नहीं है कि ये कैंसर क्यों हो रहे हैं। वही हो रहे हैं, हमारे खाने की हर चीज़ में केमिकल है, हर चीज़ में जहर है उसमें। उन्हें पता है, सब न्यूज़पेपर है, टीवी वाले सब कुछ बता रहे हैं, लेकिन दूसरे दिन भूल जाते हैं मुझे। तो ऐसा पॉसिबल नहीं कि हम बहुत सब कुछ खाना छोड़ दें, लेकिन इतना ज़रूर करें कि थोड़ा सा अपनी डाइट में चेंज करें, प्राकृतिक चीज़ों को या जो हमारे सीजनल फ्रूट्स हैं उनको इस्तेमाल करें, या दालों का इस्तेमाल करें। दालों में ऐसा कुछ भी नहीं होता है, आप कुछ खा सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा आपको टाइट होना पड़ेगा खाने के लिए।
अच्छा, हम्म
अब आप देखिए कि भगवान राम जंगल में गए थे, नहीं अकेले थे, वहाँ कोई किचन नहीं थी, वहाँ कोई काजू बादाम नहीं थे, ना कोई वहाँ सब्जी थी, सिर्फ कंदमूल फल खाते थे।
हम्म हम्म हम्म
और कहाँ गए, लंका गए और पूरे अ, मतलब रावण को हरा के युद्ध जीत के आए।
युद्ध जीता उन्होंने।
मतलब कितनी बड़ी बात है। आप सोचो ना, एक उदाहरण वो खुद है, मैं तो कोई कुछ भी नहीं हूँ, वो खुद एक उदाहरण है।
हम्म
जंगल में जाके नंगे पैर जंगलों में घूम रहे हैं, कोई दिख ही नहीं रहा है कहाँ से खाना है लेना है हमको ना, और युद्ध कर रहे हैं, कहाँ से इतनी शक्ति आ गई? कुछ ना कुछ तो है ना। ये जीवन जो है भगवान का दिया हुआ है, उसमें बहुत सारी शक्तियां हैं।
बिल्कुल
जब राम कर सकते तो हम भी कर सकते हैं।
बिल्कुल।
एक चीज़ है कि आप आप जिस फील्ड से ताल्लुक़ रखते हैं, मेडिकल फील्ड से आप, आपका लैब है जो जानकारी हमें है, तो लैब छोड़कर और ये भारत घूमना, काम धंधा छोड़कर भारत घूमना, ये कहाँ से जुनून पैदा हुआ आपके अंदर?
हाँ, बस मैं पिछले तीस साल से अपनी पैथ लैब चला रहा हूँ और अब मैं फिफ्टी सेवन का हो गया। अब सिक्सटी में मेरा एक चरण, एक मेरे जीवन का एक चरण दूसरे जीवन में पहुँच जाऊँगा, जैसा कि सब लोग मानते हैं।
हाँ।
लेकिन मैंने सोचा है कि मुझे साठ के बाद एक नए जीवन की शुरुआत करनी है, जहाँ लोग अपने बोरी बिस्तर बांधने लगते हैं और अपनी हाँ और अपनी तैयारी करने लगे, अब हमारे दिन बहुत कम रह गए हैं, अब तैयारी कर लो, अब ये नहीं करना, अब वो नहीं करना।
अच्छा। वहाँ आप काम के नहीं से
तो उनको एक मैसेज देना है कि आप अभी जब तक आप जीवन में हैं तब तक आप चलते रहिए, रुकना नहीं बस किसी के मतलब। आप पैदल चलिए, दौड़िए, साइकिल धीरे चलाइए, तेज़ चलाइए, बस चलाइए, हाथ पैरों को चलाते रहिए। और सबसे बड़ी बात, मैं ये मैसेज देना दूंगा अभी और, क्योंकि मेरा ये जो सपना है कि मैं जो है सिक्सटी के बाद पूरी दुनिया साइकिल से घूमूंगा, तो वही चीज़ दिमाग में आई कि यार ये जीवन तो बस ऐसे ही पैसे कमाने में, खर्च करने में निकल जाएगा, तो हम जिएंगे कब इसको जो है। तो फिर हमारे अचानक ध्यान आया कि ये तो सब कुछ चलता रहेगा, लेकिन हमें जो सोचा है, हमारा सपना है, वो पूरा होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे बाद भी दुनिया चलती रहेगी, कोई कोई बदलाव नहीं आने वाला। तो वो बात हम पहले से क्यों ना सोच लें कि भाई लैब है तो वो भी चलती रहेगी, कोई ना कोई तो देख रहा है ना उसको।
यस।
हमने अपनी जगह किसी दूसरे को रिपीट किया हुआ वहाँ पर, तो वहाँ पर हम सब कुछ मैनेज करके, आजकल सब कुछ ऑनलाइन है, हम कुछ सब अपनी लैब यहाँ से भी चला सकते हैं।
अच्छा हाँ।
हाँ।
आ, एक चीज़ जो जहन में आ रही है मेरे कि आप पाँच साल से लगातार इस साइकिल यात्रा और खासकर जो पैरालंपिक गेम्स हैं, जो स्पोर्ट्स है, उसको आप प्रमोट कर रहे हैं और दिव्यांग जो खिलाड़ी हैं उनको आप प्रोत्साहन दे रहे हैं। किस तरह की आपकी ये जर्नी रही है और काफ़ी आपको पुरस्कार भी मिले हैं, ऐसी जानकारी है, तो कैसी जर्नी रही और किस किस तरह के प्रोत्साहन आपको मिले खुद?
देखिए, अभी सबसे पहले जैसे ही हमने फर्स्ट ईयर जो रिकॉर्ड बनाया लिम्का बुक में था, नौ घंटे स्विस बॉल के ऊपर बैठने का रिकॉर्ड। फिर हमने दूसरी साल एक ही दिन में पांच रिकॉर्ड बनाए थे।
अच्छा।
स्विस बॉल के रिकॉर्ड थे सारे, दो बॉल पे लेटने का रिकॉर्ड तीन घंटे का, उल्टा लेटने का एक घंटे का, सीधे लेटने का तीन घंटे का, फिर सिटिंग ऑन स्विच बॉल पाँच घंटे का था, और स्टैंडिंग ऑन मेडिसिन बॉल था उसमें, और सिटिंग ऑन स्विच बॉल, ऐसे पांच रिकॉर्ड थे, वो एक दिन में किए थे। ये भी एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड था कि एक दिन में लोग ज़िंदगी में एक रिकॉर्ड बनाए, हमने एक दिन में ही पांच रिकॉर्ड बनाए।
पाँच रिकॉर्ड।
तो ये मेरा रहता है कि मैं कुछ नया करूं, और सारे रिकॉर्ड्स मेरे अपने खुद के क्रिएट किए हुए हैं, मैंने किसी को कॉपी नहीं किया, ना ही मैंने किसी की प्रेरणा ली।
अच्छा।
उसकी बहुत तैयारी की जाती है। जैसे दो बॉल पे जब हम लेटते हैं ना, तो आपकी गर्दन हवा में रहती है, है ना, तो आप अपनी गर्दन कितनी देर हवा में कर, just not more than five minutes या वन मिनट नहीं कर सकते।
हाँ, यस, five minutes, हाँ। हम्म।
बहुत उसके लिए हमने बहुत हाँ मेडिटेशन का इस्तेमाल किया, उसके लिए कुछ एक्सरसाइज की अलग से।
मुश्किल होता है। हम्म।
तो तो इसमें बहुत दिक्कतें तो आती ही आती हैं, लेकिन हमने जो जुनून था उसको बरकरार बनाए रखा कि हर समस्या का इलाज है इस जीवन में, ये बात दिमाग में आ गई थी हमारी।
अच्छा।
फिर तीस ही साल हमने लिम्का बुक के लिए एक महीने में मतलब फोर्टीन रिकॉर्ड बनाए।
अच्छा।
एक महीने में, एक महीने में फोर्टीन रिकॉर्ड्स।
एक महीने में?
तो उसमें भी था हमारा गर्दन से 120 किलो वजन उठाना, पीठ पे 200 किलो वजन रखना, ट्रेडमिल पे 25 किलोमीटर उल्टे चलना, दौड़ना, और इसी से रिलेटेड बहुत सारे रिकॉर्ड्स थे उसमें।
हम्म। अच्छा। हाँ। अब तक कुल अब कितने ऐसे कितने रिकॉर्ड हैं जो अब तक आप बना चुके हैं? अभी हालिया आपने सु, सुना है कि आपने और भी रिकॉर्ड सभी अपने तोड़े हैं।
तो हम हमारा भी जो लेटेस्ट रिकॉर्ड है वो most consecutive half marathon records, हमने लगातार 306 मैराथन दौड़ चुके हैं, वो मेरा थर्टी फर्स्ट रिकॉर्ड था।
अच्छा।
उसके बाद एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड की भी अटेम्प्ट किया था, वो भी उसका आ चुका है सारा सर्टिफिकेट वगैरह। और अब ये ये है चल रहा है, ये भी लिम्का बुक में पब्लिश होगा।
आपने उस रिकॉर्ड की बात की जो मोस्ट कॉन्सिक्यूटिव जो रिकॉर्ड आपका है, जो ये आपने कैसे 306 दिन क्या लगातार आपने मैराथन में हिस्सा लिया, ये क्या था, थोड़ा सा बताइए हमारे दर्शकों के लिए।
एक्चुअली 306 दिन लगातार हमने 21 किलोमीटर दौड़ना था। और हुआ क्या कि पहले ही दिन में हमारे जो नखून था वो डैमेज हो चुका था पहले ही दिन, क्योंकि कई बार ऐसा होता है जूता फिट नहीं होता है, या एक्चुअली जो रनर्स होने उनकी कम से कम एक नंबर जूता बड़ा होना चाहिए।
अच्छा। अच्छा।
जब ट्वेंटी वन किलोमीटर रनिंग करना है तो उसको गैप चाहिए है ना उसके लिए।
हम्म।
तो वो गलती थी हमारी, लेकिन वो कुछ नहीं हो सका, उसमें पूरा नाखून हमारा चला गया फिर बीच में ही दो तीन महीने में सारा, क्योंकि एक नाखून आने में लगभग एक साल लग जाता है पूरा नाखून।
हाँ बिल्कुल।
तो वो दिक्कतें आई, छाले पड़े बहुत सारे, बहुत दिक्कतें, फिर सैंडल पहन के भी दौड़ना पड़ा हमें बीच बीच में।
अच्छा।
हमारा बीपी लो हुआ, और तो जब लो हुआ तो कोई हम रुक तो सकते नहीं हैं, फिर हमने दिखाया तो फिर हमने नमक का इस्तेमाल किया, कॉफ़ी का इस्तेमाल किया ताकि हमारा बीपी का लेवल बढ़े। हमारा लेस देन सेवेंटी रहता था, सिक्सटी सेवेंटी, कई बार तो फिफ्टी फाइव चला गया था।
हम्म हम्म।
और सबसे बड़ी बात थी कि हम धूप में दौड़ते थे मई जून में, तो उस समय मतलब इतना ओवर कॉन्फिडेंट थे, हम पानी भी नहीं पीते थे, बस पी लिया।
हाँ।
जब बाद में मालूम पड़ा कि हमें पहले से ही पानी पी के चलना चाहिए, आप इतना रन कर रहे हैं, तो फिर दिक्कतें कुछ कम होने लगी, लेकिन जो पैर के छाले थे वो अंत तक जो है ठीक नहीं हुए।
ठीक नहीं हुआ। अच्छा, तो ये 306 मतलब marathon continue per day marathon आप करते रहे।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
और ये क्या इसका कोई पहले से कोई रिकॉर्ड था? क्योंकि ये तो बहुत अद्भुत आप बात बता रहे हैं कि 306 दिनों तक लगातार 21 किलोमीटर का कंटिन्यू दौड़ना।
एक्चुअली हमने लिम्का हमें हंड्रेड डेज़ दौड़ना था, एक कुछ था, तो फिर हमने लिम्का बुक को इन्फॉर्म किया कि हमें हंड्रेड डेज़ के लिए हमें रिकॉर्ड बनाना है, इसके लिए हमें क्या करना चाहिए। तो उन्होंने बताया कि आप एक सौ इक्कीस मैराथन का रिकॉर्ड है अभी तक और आप उसको ब्रेक कर सकते हैं।
अच्छा,
तो हमने सोचा कि चलिए सौ तो दौड़ रहे हैं तो एक सौ इक्कीस भी बना लेंगे, हाँ तो क्या दिक्कत है फिर।
21 दौड़ लेंगे।
फिर उसमें आया कि बाद में आया कि जितने भी पार्टिसिपेंट हैं इस साल में जितना भी दौड़ेंगे उसका सबसे ज़्यादा होगा उसी को पब्लिश करेंगे।
अच्छा।
नहीं, जैसे मान लो आपका 130 का है और किसी का 150 का पहुंच गया तो 150 का पब्लिश होगा, हाँ बाकी नहीं होगा।
बाकी नहीं होगा।
तो ये मन में एक ये भी डर था कि भाई बना तो लिया लेकिन वो दूसरा कोई तीसरा ना हो।
बिल्कुल।
तो फिर हमने जो है धीरे धीरे करके उसको बढ़ाते गए बढ़ाते गए, हमने टारगेट बढ़ाते गए। पहले हम 200 का टारगेट बनाया सीधा सीधा कि अब हम नहीं 150 का बनाया, फिर 150 के तो फिर 200 का बनाया, फिर धीरे धीरे हम टारगेट बढ़ाते जाते हैं अपना जो है। लेकिन लास्ट में क्या हुआ कि हमें कोरोना से पीड़ित हो गई उसी दौरान जो है मतलब 5 मैराथन तो हमने बुखार में ही दौड़ी। जब हमारी रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई तब हमने एकदम ब्रेक किया और फिर हम जो है एकदम एक महीने के लिए कमरे में बंद हो गए।
तो ये आपका विश्व रिकॉर्ड बना ये फिल्म, फिल्म का रिकॉर्ड
नहीं, विश्व रिकॉर्ड, हाँ, ये इंडिया का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है और ये एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में भी दर्ज होगा ये।
सबसे बड़ा रिकॉर्ड। अच्छा, ओके। प्रमोद जी, जब ज़िंदगी को देखते हैं तो बहुत सारे उतार चढ़ाव लोगों के होते हैं, क्योंकि फाइनेंस बहुत बड़ा मैटर करता है और आप अपने अभी इस वक्त लैब को आप छोड़ दिया, आप तो कह रहे हैं कि डिजिटली दुनिया डिजिटल हो गई है तो सारी चीज़ें हाथ में हैं। इसके बावजूद भी क्या घर वाले किस तरह से आपका आपका सपोर्ट करते हैं, क्योंकि आप इम्पोर्टेंट पर्सन है घर के लिए, अपने अपने परिवार के लिए?
घर वाले सपोर्ट करते हैं मुझे पूरा और थोड़ा विरोध भी करते हैं क्योंकि मेरी उम्र है, मेरे जब देखते हैं जब मैं दर्द से तड़पता हूँ इतना, जब मेरे पास आते हैं तो ये कहते हैं तुम इतना क्यों कर रहे हो, क्या ज़रूरत है करने की, सब कुछ जो है। तो ज़िम्मेदारी तो उनकी भी बनती है कि भाई ये इतना परेशान रहते हैं, घुटनों में दर्द हो रहा है, देखते हैं जीना चढ़ा नहीं जा रहा है, ये ऐसे दोनों हाथों से जीना चढ़ रहे हैं, तो वो उन्हें भी परेशानी होती है। लेकिन ये है कि उनका सहयोग तो रहता ही रहता है मेरे साथ और खुश भी बहुत रहते हैं कि चलो एक काम एक गलत है तो एक सही भी हो रहा है।
सही भी हो रहा है।
बिल्कुल।
हाँ, yes, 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 yes. आ, क्या अब, अब जो नए लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं इस तरह के जो कुछ जीवन में कर सकते हैं, आप उन्हें किस तरह की प्रेरणा देना चाहते हैं ताकि रियल में जो आपका मिशन है, जो दिव्यांग एथलीट्स को प्रमोट करने का है, उनको प्रोत्साहन देने का, समाज से उनके लिए और हौसला मिले और उनको भरोसा उनका बढ़े, ऐसा क्या आपका क्या संदेश रहेगा?
सबसे पहले तो मेरा संदेश ये है कि सामान्य लोग उनको विकलांग ना कहें, उनको दिव्यांग शब्द का इस्तेमाल करें, क्योंकि वो एक तरीके से दिव्य पुरुष है। क्योंकि आपने सुना होगा कि इन लोगों के अंदर एक गुण ज़्यादा होता है, हर जगह सुना होगा, तो फिर उसको माना क्यों नहीं जाता है?
बिल्कुल, बिल्कुल,
जब एक गुण ज़्यादा है तो माना क्यों नहीं जाता है? वो एक्चुअल क्या है, वो ज़्यादा फोकस्ड रहते हैं, है ना।
बिल्कुल,
वो ज़्यादा फोकस इसलिए रहते हैं कि उन्हें ये लगता है कि हम दिव्यांग हैं, हमारे अंदर क्षमता की कमी है, लेकिन उसको कवर अप करने के लिए वो कुछ बहुत ज़्यादा फोकस्ड हो जाते हैं। वो इतनी ज़्यादा हो जाते हैं कि अगर आप बोले कि तुम पर्वत चढ़ जाओ, बोले हाँ, वो मना नहीं करेगा, दिव्यांग आदमी कभी नहीं मना करेगा, क्योंकि वो कहता है कि इसे कंपटीशन, दो पैर वाले से कंपटीशन है तो मतलब ही नहीं बनता। वो वास्तव में चढ़ सकता है वो, क्योंकि अंदर इच्छा शक्ति इतनी प्रबल होती है कि उसके आगे तो भगवान भी आ रहा है।
प्रमोद जी, जैसा आपने अभी भारत की यात्रा आपने शुरू की है और आगे आपकी, आपका मिशन है कि विश्व का भ्रमण करेंगे, वो भी साइकिल से, तो क्या उसके लिए कोई खास तैयारी है कि चूंकि आप, आपकी सेहत भी उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाने वाली है?
देखिए, विश्व भ्रमण के लिए कुछ खास तैयारी करनी पड़ेगी हमें, जो है अपनी साइकिल बदलनी पड़ेगी। और सबसे मैं तो मुझे अपनी चिंता नहीं रहती इतनी जितनी मुझे साइकिल की चिंता रहती है, क्योंकि उसका हर समय फिट रहना बहुत ज़रूरी है। मुझे फिट रहना, मुझे पता है मैं कैसे मैनेज करना, मैं फिट हो जाता हूँ, लेकिन साइकिल के लिए बहुत चुनौती रहती है। उसके लिए बहुत सारे जो साइकिल बहुत अच्छी क्वालिटी की लेनी पड़ती है, उसके टायर्स हैं, जो भी है, मतलब लॉन्ग टर्म में आपकी साइकिल जा रही है एक साल के लिए, दो साल के लिए, तो जल्दी ख़राब ना हो, टायर ख़राब ना हो, पंचर कम से कम हो, ये सब बहुत ही एक्सपेंसिव है एक तरीके से जो है। तो उसके लिए हम अलग से साइकिल ख़रीदेंगे। और साइकिल तो बात अलग है, एक मैसेज देना ओवरऑल कि हिंदुस्तान में भी ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो कि हम कहीं किसी से पीछे रहें।
जब आप मिलते हैं लोगों से तो क्या आप किस तरह से आप उनसे बात करते हैं? चूँकि आपकी यात्रा चल रही है तो ये बीच-बीच में, अभी जैसे आप मुंबई में थे, मुंबई में आपका बहुत भव्य सत्कार किया गया, कैसा वहाँ पर फीलिंग आपकी कैसी रही, लोग किस तरह से इस आपके मिशन को ले रहे हैं, आपके जागरूकता अभियान को ले रहे हैं?
हाँ, अभी तक कुछ लोगों में कुछ वो था कि सब कुछ सामान्य से ही चल रहा है, लेकिन जब मैं आगरा से निकला और मेरे मित्र हैं, परिवार के लोग हैं, समाज के लोग हैं, वो बहुत प्रोत्साहित हैं, बहुत उत्साहित हैं और उनके हमेशा ये मैसेज आते रहते हैं कि आप जो कर रहे हो ना बहुत अच्छा कर रहे हो। और वो चीज़ छोड़िए, जो अजनबी रास्ते में मिल रहे हैं, साइकिलिस्ट मिल रहे हैं, जनरल लोग मिल रहे हैं, वो इतने ज़्यादा एक्साइटेड हैं, बस पूछिए मत। कल जब मैं बड़ोदरा में था तो एक लड़की थी, उसने सब कुछ मेरे बारे में समझा और फिर वो सैल्यूट मारने लगे, वो सर हम आपको सैल्यूट करते हैं, आप तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है। लोग उतर उतर के मतलब बहुत ज़्यादा आज की बात है, मुंबई में वो एक सर के सामने की बात है, एक बंदा आया, उसने मेरा पढ़ा, सर इसी अकाउंट में पैसा डालना है, जो मुझसे पाँच मिनट भी नहीं मिला और बस पढ़ते ही उसके मन में विचार आया कि ये तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, वो पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं, मतलब मेरी तो समझ में नहीं आया ये है क्या। जब आप सत्य के साथ चलते हैं ना, दुनिया आपके साथ खड़ी होती है। सबसे बड़ी बात यह है कि आप जब कोई नेक काम करते हैं और अगर उसमें कोई भी गलत काम ना हो तो ये लोग छोड़ो, ईश्वर क्या पूरा यूनिवर्स आपके साथ होता है।
प्रकृति आपको मदद कर।
बिल्कुल।
मुंबई में आज आपका बहुत भव्य सत्कार किया गया गेटवे ऑफ इंडिया पर। वहां पर जहां से कभी भारत में अंग्रेज आए थे, लेकिन आज आप उस, उस पूरे क्षेत्र में आपने साइकिल के, साइकिल के साथ आपका सत्कार किया गया, कैसी अनुभूति रही आपकी?
हाँ, सबसे बड़ी बात थी कि वहाँ के जो इंचार्ज थे, हमने उनसे बताया अपने बारे में कि हम आगरा से आए हैं और दिव्यांग लोगों के लिए कुछ करना चाह रहे हैं। तो उन्हें उन्होंने हमारा बहुत ही स्वागत किया, उनने आधा घंटे तक हमारे साथ दिया, उन्हें कॉफ़ी भी पिलाई और साथ में जाके साइकिल के साथ फ़ोटो भी खिंचवाए। तो सबसे बड़ी बात यह है कि पुलिस विभाग द्वारा इतना आदर सत्कार करना हमारी तो बहुत बड़ी गर्व की बात है। तो मैं तो एकदम इतना चौकन्ना था कि मतलब पता नहीं क्या होगा, यहाँ पे हमारा फ़ोटो हो भी पाएगा नहीं हो पाएगा। एक सपना होता है कि भाई इंडिया गेट पर आपका फ़ोटो हो, गेटवे ऑफ इंडिया के सामने फ़ोटो आपका, तो ये एक ड्रीम होता है। उसके लिए हमने आज हंड्रेड किलोमीटर साइकिल चलाई सिर्फ एक फ़ोटो के लिए, और पूरा दिन साइकिलिंग करते करते निकला हमारा।
आपको अंदर भी लिया गया था, सुना मैंने कि
हाँ बिल्कुल, जहाँ पे वो परमिशन नहीं है साइकिल अंदर जाने की, तो वो साथ गए और उनने फ़ोटो खिंचाने की अनुमति दे दी हमें।
आप जो ड्रेस पहने हैं वो पूरा भारत का प्रतिनिधित्व करने वाला ड्रेस है। ये जो तिरंगा है, एक तरह तिरंगा ही आपने पहना हुआ है। इसको पहनने के बाद जब आप बाहर निकलते हैं तो आपको कैसी अनुभूति होती है? क्योंकि आप, आप अभी व्यक्ति नहीं रह गए हैं, आप भारत का प्रतिनिधित्व कर, आप भारत के प्रतीक बन गए हैं एक तरह से।
जब भी मैं ये पहनता हूँ तो क्या होता है कि मेरे अंदर ऐसा लगता है कि मुझे कुछ एक अलग शक्ति जिस मेरे अंदर समावेश कर गई हो। तो लोग बहुत रेस्पेक्ट करते हैं, सबसे बड़ी बात लोग बहुत रेस्पेक्ट करते हैं। हमारा विभाग, विभागीय लोग होते हैं, पुलिस विभाग हुआ, कोई भी हमारा जो सरकारी विभाग है, वो बहुत रेस्पेक्ट करते हैं इसे बहुत, तो बहुत अच्छा लगता है। ओवरऑल जनरल लोग भी बहुत रेस्पेक्ट करते हैं। जो दिव्यांग शब्द है वो एक खास विशेष वर्ग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ज़्यादातर लोग मानसिक रूप से दिव्यांग होते हैं, ये मेरा सोचना है। और जब तक आपकी मानसिक विकलांगता दूर नहीं हो सकती तब तक कुछ भी बदल नहीं सकता दुनिया में। हम लोग कभी तरक्की नहीं कर सकते, दूसरों से आगे कभी नहीं बढ़ सकते। सबसे बड़ी चीज़ है कि हमें अपनी नेगेटिविटी को उठा के दूर फेंक देना चाहिए। अच्छे लोगों के साथ रहें, उसके लिए भले ही आपको कुछ पे करना पड़े, लेकिन आप हमेशा अच्छे लोगों के साथ रहें, पॉजिटिव लोगों के साथ रहें। और एथलीट जितने भी होते हैं वो तो वैसे भी इतने पॉजिटिव होते हैं, मैं उनको बराबर देख रहा हूँ कि कोई साइकिलिस्ट मिलते हैं, कोई रनर मिलते हैं, दौड़ के मेरे पास आते हैं, सर आप कहाँ से, ये आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, ये मतलब इतना, मतलब इतना मेरी आधी एनर्जी तो वहीं से आ जाती है। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है। जब मैं दिव्यांगों से मिलता हूँ तो उनकी आंखें ऐसे ऐसे हो जाती हैं, वे कौन आ गए जो जो हमारे लिए सोच रहे हैं इतना जो है।
भाई हम उनके लिए, हम तो पूरी दुनिया के लिए सोचते हैं, जो गरीब उसके लिए भी सोचते हैं, जो भी है हम सब लोग करते हैं, मंदिर में जाते हैं, भिखारियों को देते हैं, कुछ ना कुछ करते हैं, हर आदमी करता है। तो हर आदमी करने का तरीका अलग है। हाँ, कोई दान करता है, कोई पैसे दान करता है, कोई शरीर से करता है, कोई भोजन से करता है। हम मोटिवेट कर रहे हैं उनको एक विशेष काम के लिए, तो सबको काम करने का तरीका अलग अलग है।
pramod Katara जी, जीवन में क्या बड़ी इच्छा रख रहे हैं? अभी जो आपका दौर चल रहा, आपने कहा कि जब आप 60 के हो जाएंगे तो जब सारे लोग, अधिकांशतः लोग जब ये समझते हैं कि अब उनके बैठने और आराम करने और ऊपर जाने का वक्त आ गया है, तब आप नई जिंदगी शुरुआत करना चाहते हैं। इसे लेकर आप क्या कहना चाहेंगे? आपकी आखिरी इच्छा क्या है एक्चुअली?
आखिरी इच्छा तो एक है बस जो है कि 80 साल की उम्र पे माउंट एवरेस्ट पे चढ़ना है।
हाँ, क्या बात है।
तो ऐसा नहीं है, ये मेरा ड्रीम कम से कम पाँच साल पहले का है ये, ठीक है। और ऐसा नहीं कि मुझे विश्वास नहीं इस चीज़ पे, मुझे विश्वास है, मेरे घुटने ख़राब हैं, लेकिन विश्वास ख़राब नहीं मेरा, क्योंकि मैंने एक बार टीवी पे देखा था कि कुछ अंग्रेज़ थे चार पाँच, आज से दस पंद्रह साल पहले टीवी पे देखा था मैंने कि वो जो है लगभग सेवेंटी प्लस थे, seventy two, seventy five, seventy eight थे, तो वो माउंट एवरेस्ट पे चढ़ रहे थे वो जो है। तो मैंने देखा कि यार जब ये लोग चढ़े, हम क्यों नहीं चढ़ सकते, इनको क्या किसी दूसरे खुदा ने बनाया क्या, जिसने इनको बनाया हमें, हम क्यों नहीं चढ़। तो वो तभी से हमने डिसीजन लिया कि हम जो है अस्सी साल की उम्र पे माउंट एवरेस्ट पे चढ़ेंगे। आपके ड्रीम, आपके सपने आपके हैं, दूसरे के नहीं हैं। आप उनको फॉलो करिए, उनको पूरा करने का प्रयास कीजिए, सफलता आपको ज़रूर मिलेगी।
आ, सर बहुत बहुत थैंक यू, आपने Tv1india से बातचीत की। आ, आप सुन रहे थे श्री pramod कटारा जी को। आप दिव्यांग एथलीट्स जो हैं और जो पैरालंपिक्स स्पोर्ट्स है उसको प्रमोट करने के लिए, ऐसे खिलाड़ियों को प्रोत्साहन देने के लिए पूरे भारत का भ्रमण कर रहे हैं। और जैसा कि उन्होंने कहा कि जब सब लोग 60 की उम्र में घर बैठते हैं उसके बाद उनकी नई ज़िंदगी शुरू होने वाली है। और जिस तरह से उनके हौसले बुलंद हैं उसी तरह से उन्होंने बुलंद मिशन भी रखा है कि 80 साल की उम्र में एवरेस्ट की सबसे ऊंची चोटी पर आप चढ़ेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि इनका जो बुलंद हौसला है, इनकी जो बुलंद सोच है, उस बुलंदी तक इन्हें जरूर पहुंचाएगी। कैमरामैन रविचंद के साथ मैं Sudhir Sharma, tv1india, navi mumbai. Latest updates और ताज़ा तरीन खबरों के लिए Tv1indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।